एवरीवन, और इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम Z transform की और नेक्स्ट प्रॉपर्टी के बारे में। जो प्रॉपर्टी है Multiplication by a^n, इसका दूसरा नाम भी है डिफरेंशिएशन इन जेड डोमेन। ये प्रॉपर्टी कहती क्या, पहले उसको देखते हैं। ये प्रॉपर्टी कहती है अगर एक्स एन का Z transform हमें पता हो, मान लिया वो एक्स ऑफ जेड है जिसका ROC कितना है, आर है, देन ये प्रॉपर्टी क्या करती है, अगर मैं इसमें एन की मल्टीप्लाई कर दूं, अगर मैं एन की मल्टीप्लाई करता हूं तो क्या होगा, दूसरी तरफ क्या होगा, माइनस जेड से मल्टीप्लाई हो जाएगा और क्या हो जाएगा, जो भी पुराना वाला फंक्शन था उसका क्या हो जाएगा, डेरिवेटिव ले लेंगे विद रेस्पेक्ट टू जेड। यहाँ पे क्या आएगा, एक्स ऑफ जेड, ठीक है। ROC में क्या चेंज आएगा, ROC में कोई चेंज नहीं आएगा, आर ही रहने वाला है। ये बहुत अच्छी बात है इस बार कि ROC में कोई चेंज नहीं वाला, होने वाला। तो एक, एक जो कहते हैं थोड़ा टेंशन रहता है इसमें ROC का, तो ROC पे कोई फ़र्क नहीं आएगा, तो ये सेम रहने वाला। अब ए, एक बार एन से मल्टीप्लाई किया तो एक बार हुआ, दो बार करेंगे तो दो बार डिफ्रेंशिएशन ले देंगे और जेड की पावर टू कर देंगे, तीन आएगा तो तीन बार कर देंगे और जेड की पावर थ्री ले लेंगे। तो इन जनरल अगर दो, अ, दो बार मैं मल्टीप्लाई, मतलब एन स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देता हूँ किसी फंक्शन में, तब क्या, अ, मैं देखो फॉर्मूला बना के दे रहा हूँ जनरल, ठीक है। तो दूसरी तरफ क्या आएगा, पहले z था, अब क्या आ जाएगा, z स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे ध्यान से देना, कुछ लोग केवल z का स्क्वायर कर जाते हैं गलती जल्दी जल्दी में। अगर तुम ऐसे करके लिख गए ना इसको, फिर तो हो गया गलत, क्योंकि माइनस तो आने वाला है नहीं था इसमें। अब तुम माइनस ले आए तो उससे क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ये सिली मिस्टेक है, इसको नहीं करना है। जो भी माइनस जेड है लिखा हो उसका पूरे का स्क्वायर उतनी बार कर देना जितनी पावर, यहाँ पे एन की पावर टू थी तो यहाँ पे जेड की माइनस जेड की पावर उतनी आ जाएगी, और यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, दो बार कर देंगे ओरिजिनल Z transform जो भी हमें पता था, ठीक है। ROC वही रहने वाला आगे। तो अगर एन की पावर मैंने कह दिया एम है, तब क्या आ जा, हो जाएगा फॉर्मूला इसका, अब माइनस जेड पे कितनी पावर आ जाएगी, एम आ जाएगी, और डिफ्रेंशिएशन भी कितना आ जाएगा, एम टाइम्स हो जाएगा, ठीक है। ROC क्या रहने वाला, आर ही रहने वाला अभी, ठीक है। आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। अब देखते हैं एक एग्जाम्पल इसी पे बेस्ड। हमसे कह रहा है, क्वेश्चन क्या है, find Z transform of n एन ए की power n u of n का हमें Z transform निकालना। तो यहाँ पे एन से मल्टीप्लाई आ गई, तो क्या करने वाले हैं, इसी प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे। ए की पावर एन यू एन का जो Z transform हमें पता है कितना होता है वो, ए की पावर एन यू एन का डिफ्रेंशिएशन पता है हमें कितना होता है, z upon z minus a. ROC कितना होता है, mod z greater than a, sorry mod z greater than mod of a लिखो यहाँ पर, ठीक है, ए प्लस में भी हो सकता है माइनस में भी। अब क्या करना, जब एन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, इधर अगर लेफ्ट साइड साइड में मैं एन से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो दूसरी तरफ क्या आ जाएगा, माइनस जेड से मल्टीप्लाई, पहले माइनस जेड से मल्टीप्लाई किया और जो भी पुराना Z transform था z upon z minus a, इसका क्या कर देना, डिफ्रेंशिएशन कर देना, z upon z minus a, इसका डिफ्रेंशिएशन सभी कर सकते हैं, मैं ये मान कर चल रहा हूँ। कौन सा रूल लगेगा सबको पता चल गया होगा देखते ही, रेशनल फंक्शन है, रेशनल फंक्शन के लिए क्या यूज़ करते हैं हम, क्वोशेंट रूल। तो ये तो केवल अब ये समझ लो तुम्हारा Z transform खत्म हो गया, अब केवल मैथमेटिक्स का जो टेक्स्ट है टेस्ट है वो चेक करेगा। ये कितना हो जाएगा यहाँ पे, इसको करते हैं, क्या कहता है ये रूल, क्या कहता है क्वोशेंट रूल, डिनोमिनेटर का स्क्वायर, यहाँ पर आया denominator multiply by derivative of numerator, derivative of numerator यानी z का कितना हो जाएगा वन माइनस न्यूमरेटर, आप क्या करना जो डिनोमिनेटर था उसका डेरिवेटिव, तो z माइनस वन का ए का डेरिवेटिव क्या रहने वाला, अगेन वन। ROC में कोई फ़र्क नहीं, ये ROC तो सेम ही रहेगा। तो एन ए की power n u of n का Z transform आ चुका हमारे पास, इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे, कितना आ जाएगा यहाँ से ये minus z z minus a हो जाएगा ये, और यहाँ से ये माइनस जेड हो जाएगा। नीचे क्या हो गया उसका होल स्क्वायर कर दिया। मोड ऑफ जेड क्या हो गया, मोड ऑफ ए से बड़ा, ठीक है। ROC में तो कोई फर्क है नहीं, उसको तो सीधा कॉपी करते आना। यहाँ पे जेड से जेड कैंसिल हो जाएगा, बचा यहाँ पे माइनस ए, माइनस ए के बाहर वाले जेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, कितना आएगा, आ गया आंसर ए जेड केवल, ठीक है। ये तो कैंसिल हो गया, यहाँ से माइनस ए बचा, यहाँ से माइनस जेड है, तो क्या आ जाएगा a z upon z minus a का होल स्क्वायर, ठीक है, mod z greater than mod of a, ठीक है। अगर हमसे एन स्क्वायर ए की पावर एन यू एन का पूछा होता क्या करते, अगेन इसमें एन से मल्टीप्लाई करके इधर differentiation minus z multiply by differentiation of this, ठीक है। आंसर आ चुका। मैं एक होमवर्क देता हूँ, आज होमवर्क ले लो, होमवर्क नहीं मिला बहुत दिन से। तो हमें क्या करना, Z transform पूछा गया हमसे किसका, N square u of minus n का Z transform सभी कमेंट करेंगे कितना होगा, ठीक है। क्या करना है, कमेंट करना है सभी को, मैं चेक करके बताऊंगा ठीक क्या है या नहीं। यहाँ पे ध्यान से देख लेना, एन स्क्वायर है तो दो बार डिफ्रेंशिएशन होगा, और ये भी ध्यान रखना जब जनरल फॉर्मूला लगाओ तो माइनस जेड का स्क्वायर होगा, वहाँ पे माइनस की मिस्टेक नहीं कर देना, ठीक है। तो दो बार इसका जो you of minus N का Z transform होता है उसका डिफ्रेंशिएशन कर देना, ठीक है। ये केवल, ये प्रॉपर्टी केवल आपके जो कितना आपको डिफ्रेंशिएशन आता ये बस वही चेक करती है। I hope आप लोगों को ये समझ आया होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट प्रॉपर्टी के बारे में बात करने वाले हैं। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रॉब्लम के साथ।